बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो टॉपिक है वो है cytoskeleton. अब ये cytoskeleton कहाँ मौजूद होता है? देखें, साइटोप्लाज्म का जो लिक्विड पोर्शन होता है that is called the cytosol. तो cytosol contains cytoskeletal fabrics. तो देखें, साइटोसोल के अंदर cytoskeleton के रेशे मौजूद होते हैं। इन साइटोस्केलेटल फैब्रिक्स को नाम देते हैं cytoskeleton. और ये जो फैब्रिक्स हैं ये तीन किस्म के हैं जी। एक हैं जनाब माइक्रोट्यूब्यूल्स, दूसरे हैं माइक्रोफिलामेंट और तीसरे हैं इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट फिलामेंट। जी, ये तीन किस्म के साइटोस्केलेटल फैब्रिक्स हैं जो सेल के अंदर मौजूद होते हैं। जी, मैं पहले बात शुरू करूंगा माइक्रोट्यूब्यूल से। जो माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं ये लॉन्ग होते हैं, लंबे होते हैं, ये अनब्रांच्ड हैं यानी इनसे शाखें नहीं निकलती, एंड सिलेंड्रिकल, और ये सिलेंडर जैसे हैं, अंदर से खोखले हैं, गोल हैं, पाइप नुमा। जी, मैंने बात की कि जो माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं ये लंबे हैं, अनब्रांच्ड हैं और सिलेंड्रिकल्स हैं, और ये जिस प्रोटीन से मिलकर बने हुए हैं उस प्रोटीन को हम नाम देते हैं ट्यूबुलिन। तो ये ट्यूबुलिन प्रोटीन है। अब माइक्रोट्यूब्यूल्स का फंक्शन क्या है कि ये सेल के अंदर हेल्प करते हैं असेंबली यानी जुड़ना, इकट्ठे होना, एंड डिसअसेंबली यानी अलग होना, ऑफ स्पेंडल्स यानी रेशों का, कब, ड्यूरिंग सेल डिवीजन। जब सेल डिवाइड होता है तो उस वक्त जो रेशे बनते हैं, स्पेंडल फाइबर बनते हैं और फिर ख़त्म होते हैं, तो उनमें कमाल इन्हीं माइक्रोट्यूब्यूल्स का होता है। इसके अलावा ये बेसल बॉडीज़ बनाते हैं, जहाँ फ्लैजेला और सीला की ओरिजिन होती है, निकलने का पॉइंट होता है, उसे कहते हैं बेसल बॉडी। तो ये बेसल बॉडीज़ बनाते हैं, ये सेंट्रियोल्स बनाते हैं, ये फ्लैजिला बनाएंगे एंड सीलियम, सीलिया। तो ये सारी स्ट्रक्चर जो हैं कौन बनाते हैं? माइक्रोट्यूब्यूल्स। जी, चलते हैं जो दूसरे cytoskeleton है उन्हें कहते हैं माइक्रोफिलामेंट। देखें माइक्रोफिलामेंट जो है these are more cylinder, ये ज़रा उनसे पहले वालों से ज़्यादा बारीक होते हैं, मोर सिलेंडर है। और इनके अंदर जो प्रोटीन होती हैं वो जी एक्टिन है, मायोसिन है एंड ट्रोपोनिन है, ट्रोपोमायोसिन है एंड सो ऑन। ये मुख्तलिफ़ किस्म की यहाँ प्रोटीन पाई जाती हैं और ये सेल मेम्ब्रेन की इनर फेस के साथ, यानी अंदर वाले साइडों से इनर फेस के साथ ये अटैच होती हैं, ये अटैच होती हैं। अब देखें माइक्रोफिलामेंट का काम क्या होता है, ये सेल की जो साइक्लोसिस है, इसे हम सेल की स्ट्रीमिंग मूवमेंट नाम देते हैं कि ये जो साइटोप्लाज्म ऐसे घूमता रहता है, चक्कर लगाता रहता है, वो इन्हीं प्रोटीन, इसे साइक्लोसिस कहें या स्ट्रीमिंग मूवमेंट ऑफ साइटोप्लाज्म कहें, तो साइक्लोसिस में ये इन्वॉल्व हैं। इसी तरीके से अमीबाइड मूवमेंट, कि अमीबा जो मूव करता है, अमीबाइड मूवमेंट उसे कहते हैं, तो अमीबाइड मूवमेंट में इन्वॉल्व हैं। इसी तरह हमारे जो मसल्स हैं उनके अंदर भी यही फाइबर पाए जाते हैं। तो मसल सेल की कंट्रैक्शन की वजह से, कंट्रैक्शन इन्हीं फिलामेंट की वजह से होती है, इससे हमारी बॉडी की मूवमेंट होती है। तो ये बॉडी की मूवमेंट में इन्वॉल्व हैं, साइक्लोसिस में, अमीबाइड मूवमेंट में, मसल की मूवमेंट में यही इन्वॉल्व हैं माइक्रोफिलामेंट। जो थर्ड टाइप के हैं उन्हें इंटरमीडिएट फिलामेंट्स कहते हैं। इंटरमीडिएट फिलामेंट नाम से ज़ाहिर है कि ये ऐसे फिलामेंट हैं जिनका जो डायामीटर है वो इंटरमीडिएट होता है। अब इंटरमीडिएट से क्या मुराद है कि इनका डायामीटर देखें माइक्रोट्यूब्यूल से बारीक और माइक्रोफिलामेंट से थोड़ा बड़ा, यानी ये इंटरमीडिएट हैं, इंटरमीडिएट हैं इन डायामीटर। अब देखें इनमें जो ज़्यादातर प्रोटीन तो यहाँ डिफरेंट टाइप के हैं, लेकिन ख़ास प्रोटीन कैराटीन यहाँ ज़्यादा होती है। अब इनका काम क्या होता है कि ये सेल के जो ऑर्गेनेलीज हैं, जिन्हें हम कंपार्टमेंट भी कह सकते हैं, तो ये सेल ऑर्गेनेलीज में इंटीग्रेशन करते हैं, यानी राब्ता बनाते हैं एक ऑर्गेनेली का दूसरे ऑर्गेनेली से। इसी तरह ये सेल की जो शेप है उसको ये मेंटेन करते हैं कि जैसी शेप होगी उसको मेंटेन करने में जी किसका रोल है, इंटरमीडिएट फिलामेंट्स का। तो आपने देख लिया ये Cytoskeleton जो है तीन टाइप के हैं, माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं, माइक्रोफिलामेंट हैं और इंटरमीडिएट फिलामेंट। अल्लाह हाफिज़।